दोस्तों आपका एक नई वीडियो में और दोस्तों आज किस वीडियो में हम आपके लिए एक नई रवर लेकर आए है आप देख सकते हैं दोस्तों मेरे हाथ में यह रवर है तो आप सोच रहे हों कि यह रवर तो मैंने पहले भी देख ली है लब मैंने पहले भी देखा चु लेकिन दुस्तु यह चवब्याम.ईंगत की रबड नहीं है ये देख सकते हैं दुस्तों ये रबड है झो अपनी है कि ये दिखिए अब लेकिन आप तीन लेयर वाली रबड देखेंगे दोस्तों यह मार्क आप देख रहा है ना ऐसी मार्क दोस्तों मसीन से ही लगकर नकलते हैं क्योंकि यह 1-meter का रहता है, तो 1-meter की cutting होती है मसीन में, तो यह 1-meter में automatic cut-कर यह mark लग जाते हैं, दोस्तो इस mark का मतलब यह होता है, यह बहुत ही BIP rubber है, मतलब इसमें सबसे high quality का material यूँज किया गया है, तो यह दोस्तो BIP rubber कहलाए है, क्योंकि दोस्तो इसकी एक खास बात है, मैं आपको बताता हूं, और देखे, मैं दावी की साथ कह सकता हूं कि इसमें 3 लेयर है, यहां से मैंने इस रबल को एक जगे से काट कर देखा था, यहां से यहां से मैंने इसको काट कर देखा था इस रॉबर को तो आप देख रहे हैं कि दोस्तो इसकी एक लेयर ऐ हो गई ठीक है यह देखिए आपको साप साप समन्य में आ रहा हो एक लेयर है एक इसके अंदर है और फिर दोस्तों इक और इसके अंदर है दोस्तों हम नैस्ट वीडियो में इसको अच्छी तरह से काटकर और इसकी तीनो लेयर आपको को दिखाएंगी दोस्तों एक रबर भी अपनी काफी पावर फुले देखिए दोस्तों इतनी बहत्रिन है और दोस्तों इसकी साइज भी अपनी 14 mm रबर की तरह ए उसी रबर के जैसी फैक्सिवल और भूत लचीली रबर है दोस्तों और दोस्तों इसमें तूटने का कोई सवाल ही नहीं है क्योंकि इसमें तील लेयर है अभी तक अपनी डवल लेयर वाली रबर मिनिमाम एट मन्त से लेकर बारा मन्त तक चल जाती चाती तो आप समसकते आगे दोस्तों इसमें तो 3 लेयर है तो एक कितनी रबर चल जाएगी आपके पास और दोस्तों इसमें तूटने का कोई सवाल ही नहीं है यह अनलिमिटेट चलेगी बस इसको दोस्तों आपको धूप से बस बचा कर रखना पड़ेगा यह कुए करका जरूरी बताएं कि आपको यह नई रवर कैसी लगी और दोस्तों नेस्ट वीडियो हम इस रवर की सिलिंग सोट बनाएंगे और इसका दोस्तों ट्रैल बहुत धमाकेदार होने वाला है तो अगर आप चैनल पनाए हों तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रख लीजेगा क्योंकि ऐसे नई नई रवर आपको इस चैनल पर देखने को मिलती रहेंगी तो दोस्तों मिलते हैं बहुत जल्दी नेस्ट वीडियो में